Hey guys, this is Himanshu and you're watching Sustainable Every Day. Welcome to a new vlog guys. और गाइस आज का जो मैं व्लॉग बनाने जा रहा हूँ वो काफ़ी बेसिक है। कैसे इस क्लैम्प मीटर से, डीसी क्लैम्प मीटर से हमें साइट पे, सोलर साइट पे हम क्या क्या चीज़ें मेजर करते हैं, क्या क्या चीज़ें पैरामीटर्स चेक करते हैं, उसमें मैं एक वीडियो बनाने वाला हूँ। क्योंकि मैं बेसिकली क्या होता है कि मेरे Linkdln अकाउंट पे मेरे को बहुत सारे लोग कांटेक्ट करते हैं और अपनी क्वेरीज पूछते हैं कि सर मेरे साइट पे ये इशू आ रहा है या ये चीज़ मैं नहीं चेक कर पा रहा हूँ, या मैंने आपको ये डेटा शेयर किया है तो आप प्लीज़ इसको ज़रा देख के बताइए कि मेरे साइट पे कौन से इश्यूज़ चल रहे हैं। तो मैं उनको कुछ पैरामीटर्स बताता हूँ कि भाई तुम आप मेरे को open circuit voltage बताओ या आप न्यूट्रल टू अर्थ मेजर करके बताओ। तो वो बहुत सारी चीज़ें लेके कंफ्यूज हो जाते हैं। तो मैंने सोचा कि उस पर मैं एक वीडियो बना देता हूँ कि इन सब चीज़ों को मेजर कैसे करते हैं। अब गाइस आज हम लोग अपने जो डीसी क्लैम्प मीटर है इससे कुछ पैरामीटर्स, Technical पैरामीटर्स चेक करेंगे। तो जस्ट इन केस अगर आपसे कोई सोलर पावर प्लांट में कहता है कुछ पैरामीटर्स मुझे टेस्ट करके दो और आपको कुछ Technical टर्म्स बताना है, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है क्योंकि मैं सब कुछ आपको यहाँ पे डेमोन्स्ट्रेट करके दिखाता हूँ। तो आज हम लोग यहाँ पे टेस्ट करेंगे open circuit voltage, close circuit voltage कैसे देखना है, ऑपरेटिंग करंट कैसे देखना है, ठीक है। फिर उसके बाद हम लोग पॉजिटिव टू अर्थ चेक करेंगे, निगेटिव टू अर्थ चेक करेंगे और पता करेंगे कि short circuit current क्या होता है। तो ये सारी चीज़ें हम आपको मैं आपको कैलकुलेट करके कैलकुलेट करके नहीं, अपने क्लैम्प मीटर से मेजर करके दिखाऊंगा। तो जस्ट इन केस फ्यूचर में अगर आपसे कोई पूछता है तो ये सारे डेटा आप उसको चेक करके बहुत ही आसानी से बता के शेयर कर सकते हैं। सबसे पहली चीज़ जो मैं चेक करने वाला हूँ, जो हर आदमी आपसे पूछ सकता है साइट पे कि भाई मुझे किसी स्ट्रिंग का open circuit voltage बता दो। तो open circuit voltage आपको कैसे बताना है, ये मान लीजिए ये एक स्ट्रिंग है, स्ट्रिंग नंबर वन। तो ये स्ट्रिंग नंबर वन को आपको खोल लेना है, ठीक है। तो एक स्ट्रिंग का आपको पॉजिटिव मिलेगा, एक आपको नेगेटिव मिलेगा, ठीक है। तो ये खोलने के बाद आपको क्या करना है, आपको अपना क्लैम्प मीटर लेना है। क्लैम्प मीटर में आपको अपना डीसी वोल्टेज सेट करना है। डीसी वोल्टेज सेट सेट कर लेने के बाद आपको क्लैम्प मीटर को एक स्टेबल पोजीशन पे आप रखना और आपको पॉजिटिव वाला अपना इलेक्ट्रोड लेना है, आपको पॉजिटिव में लगाना है।
और नेगेटिव इलेक्ट्रोड लेना है, आपको नेगेटिव में लगाना है। तो आपको देखिए यहाँ पे एक open circuit voltage मिलने लगा है which is around
Seven sixty six volt.
ठीक है। तो इस तरीके से आप अपना open circuit voltage टेस्ट करेंगे। अब कुछ लोग कंफ्यूज हो रहे होंगे कि open circuit voltage तो हमने मेजर कर लिया, क्लोज सर्किट वोल्टेज यानी ऑपरेटिंग डीसी वोल्टेज कितना होता है। इसमें आपको बताना चाहता हूँ कि जैसा मैंने आपको open circuit voltage टेस्ट करके दिखाया, तो आपका जो operating voltage होता है it is always less than the open circuit voltage. तो यहाँ पे मैंने अपने मोबाइल को अभी इन्वर्टर से कनेक्ट किया है, मैं आपको operating voltage दिखा रहा हूँ, ठीक है। तो operating voltage अगर आप देखोगे, हमारा open circuit voltage around seven hundred कुछ चल रहा था, लेकिन यहाँ पे अगर आप operating voltage अगर आप देखोगे तो it is six thirty something. मतलब जैसे ही हमारा सेवन हंड्रेड जो वोल्टेज रहता है, जब हम उसको इन्वर्टर को फेड करते हैं तो उसमें कुछ ड्रॉप आ जाता है, क्योंकि now the inverter is using that voltage to produce power. तो ये बात हमेशा याद रखिएगा कि open circuit voltage will always be greater than the operating voltage. तो operating voltage आपको इन्वर्टर से पता चलेगा कि आपके पर्टिकुलर एम पी पी टी में कितना डीसी operating voltage चल रहा है, और open circuit voltage मेजर करने के लिए आपको स्ट्रिंग खोल के clamp meter की मदद से वो वोल्टेज टेस्ट करना पड़ेगा। अब अगर आपसे गाइस कोई साइट पे कहता है कि भाई मुझे उस पर्टिकुलर स्ट्रिंग का या उस सोलर इन्वर्टर में जो भी स्ट्रिंग लगी है उसका मुझे ऑपरेटिंग करंट बता दो, तो सबसे पहले तो यहाँ पे जान लीजिए ऑपरेटिंग करंट गाइस वो करंट है कि जब आपकी स्ट्रिंग कनेक्टेड है और आपका सोलर इन्वर्टर परफॉर्म कर रहा है तो उसी टाइम ये स्ट्रिंग करंट को आप मेजर कर सकते हो। मेजर करने का तरीका ये है, आपको अपना clamp meter लेना है, उसको डीसी करंट पे आपको सेट करना है। सेट करने के बाद आपको स्ट्रिंग के पास जाना है। देखिए गाइस, तो यहाँ पे इसको मेजर करने का तरीका ये है कि आपकी एक पॉजिटिव स्ट्रिंग है और एक निगेटिव स्ट्रिंग है, ठीक है। तो यहाँ पे मेरे पास clamp meter है, वो एसी कर डीसी करंट पे सेट है। तो अभी मैंने पॉजिटिव स्ट्रिंग पे लगाया है तो मुझे मिल रहा है three point six ampere D C. अब मैं इसको नेगेटिव स्ट्रिंग पे लगा रहा हूँ। अब मैं इसको एक मिनट नेगेटिव में अगर लगा रहा हूँ तो देखिए नेगेटिव में मुझे फाइव पॉइंट सिक्स मिल रहा है सेम स्ट्रिंग में। अगर आप देख रहे हो ये सेम स्ट्रिंग है पॉजिटिव और नेगेटिव, तो मैं नेगेटिव में लगा रहा हूँ तो मुझे फाइव पॉइंट सिक्स मिल रहा है और मैं पॉजिटिव में लगा रहा हूँ तो मुझे थ्री पॉइंट सिक्स मिल रहा है। अब बहुत सारे लोग इसमें कंफ्यूज हो रहे होंगे कि नेगेटिव में ज़्यादा क्यों आ रहा है करंट और पॉजिटिव में ये करंट कम क्यों आ रहा है। तो इसका एक बहुत बड़ा रीज़न है गाइज, मैं आपको बताता हूँ, बहुत सारे लोगों को नहीं मालूम होगा। देखिए करंट आपको दोनों में मिलेगा, चाहे वो पॉजिटिव स्ट्रिंग हो चाहे वो सेम उसी स्ट्रिंग की नेगेटिव स्ट्रिंग हो, लेकिन आपको हमेशा नेगेटिव स्ट्रिंग में ज़्यादा करंट मिलेगा as compare to positive string. क्यों ऐसा होता है वो मैं आपको अब बताता हूँ। जो कन्वेंशनल करंट के फ्लो का डायरेक्शन होता है that is from positive terminal to the negative terminal, लेकिन जो आपका इलेक्ट्रॉन फ्लो होता है वो होता है आपके नेगेटिव टर्मिनल से लेके पॉजिटिव टर्मिनल तक।
तो अगर आप ये एनिमेशन अभी इस वीडियो के सामने देख पा रहे हैं तो अगर आप देख रहे होगे कि जो नेगेटिवली चार्ज इलेक्ट्रॉन्स होते हैं उनका जो डायरेक्शन ऑफ फ्लो होता है that is from negative terminal to positive terminal. मतलब जो Solar Plant में जो स्ट्रिंग होती है उसमें जो इलेक्ट्रॉन्स का फ्लो हो रहा होता है वो होता है नेगेटिव केबल से पॉजिटिव केबल की तरफ। लेकिन जो conventional direction of flow current, जिसको हम मानते हैं कि करंट का फ्लो हो रहा है, उसको हम काउंट करते हैं पॉजिटिव टू नेगेटिव की तरफ। अब जो हमारे मेजरमेंट टूल्स होते हैं, जैसे हमारा clamp meter, D C clamp meter हो गया, उससे जब हम करंट मेजर करते हैं तो वो क्या सेंस करने की कोशिश करता है, वो हमेशा कैलिब्रेट करने की कोशिश करता है किसी फिजिकल प्रॉपर्टी या फिजिकल चेंज को, that is the electrical flux. Flux तभी चेंज होता है जब आपके मैग्नेटिक फील्ड में डिफ्लेक्शन आता है, ठीक है। तो वो तभी हो सकता है जब कोई चार्ज पार्टिकल ट्रैवल कर रहा हो। तो इन our case जो चार्ज पार्टिकल ट्रैवल कर रहा है that is the negatively charge electron, ठीक है। तो वो उसी फ्लो ऑफ चार्ज को टेस्ट करने की कोशिश करता है। तो इसीलिए वीडियो में जब हम टेस्ट कर रहे थे, नेगेटिव केबल में एसी डीसी का करंट की वैल्यू ज़्यादा हो रही थी, लेकिन पॉजिटिव केबल में कम दिखा रही थी। वो इसलिए क्योंकि जो इलेक्ट्रॉन्स का ट्रैवल होता है गाइज, वो नेगेटिव टू पॉजिटिव की तरफ होता है, ठीक है। जो हमारे सोलर पैनल, सोलर सेल्स होती है, उसमें से जो इलेक्ट्रॉन्स निकलते हैं, नेगेटिव इलेक्ट्रॉन्स, वो आपके नेगेटिव केबल से होते हुए पॉजिटिव केबल की तरफ जाता है। इस चीज़ को आप ध्यान से रखिएगा। इसके इलेक्ट्रिकल प्रॉपर्टीज़ को अगर आप समझना चाहते हैं तो आप गूगल में आप सर्च कर सकते हैं कि how electron flows in a silicon cell, तो आपको पता लग जाएगा कि हमारे जो सिल्वर के बस बार होते हैं वो आपके नेगेटिवली चार्ज इलेक्ट्रॉन्स को कैप्चर करने की कोशिश करते हैं, ठीक है। तो आपका क्लैम्प मीटर वही सेंस करता है इस इलेक्ट्रॉन के फ्लो को, तो इसलिए हमें नेगेटिव केबल में ज़्यादा करंट की वैल्यू मिल रही थी as compare to positive cable. Okay guys, तो अब मैं आपको बताता हूँ, अगर अब आपसे कोई पूछ लेता है कि भाई मुझे उस डीसी पर्टिकुलर स्ट्रिंग का positive to earth and negative to earth measure करके बताओ। बेसिकली ये तब चेक करते हैं जब किसी पर्टिकुलर स्ट्रिंग में हमारा कोई ग्राउंड फॉल्ट आ जाता है, मतलब स्ट्रिंग कहीं से कट गई है और अर्थिंग के कॉन्टैक्ट में आ रही है। तो कोई अगर आपसे कहता है कि भाई मुझे पॉजिटिव टू अर्थ और नेगेटिव टू अर्थ चेक करके दिखाओ, तो उसको कैसे चेक करते हैं वो भी आइए मैं आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पे देखिए गाइज, हमारे पास एक स्ट्रिंग है और हमने अपने क्लैम्प मीटर को पॉजिटिव वोल्टेज पे सेट कर लिया है। तो सबसे पहले एक हमने पॉजिटिव में लगा दिया है। पहले सबसे पहले हम वीओसी चेक करेंगे, फिर से चेक करने के लिए वीओसी चेक करते हैं सबसे पहले। तो वीओसी चेक करने के लिए एक पॉजिटिव में लगाएंगे और एक नेगेटिव में लगाएंगे। तो हमारा देखिए जो आपको वोल्टेज मिल रहा है वो सेवन सिक्सटी फाइव वोल्ट मिल रहा है। अब हम क्या करेंगे, पॉजिटिव टू अर्थ चेक करेंगे, एक पॉजिटिव में और दूसरा हम अर्थ पे टच कराएंगे। देखिए एक पॉजिटिव केबल में लगा है और दूसरा हम सिस्टम के अर्थ में टच कर रहे हैं, तो हमको वोल्टेज ड्रॉप मिल रहा है क्लैम्प मीटर में, ठीक है। ये कांस्टेंट वोल्टेज आपको तभी मिलेगा जब आपकी केबल कहीं से कटी होगी और उसमें वोल्टेज आ रहा हो। अब हम निगेटिव टू अर्थ चेक करेंगे। तो हम पहले इलेक्ट्रोड को अपने निगेटिव में लगाएंगे और दूसरा केबल पॉजिटिव में टच करेंगे तो यहाँ पे भी देखिए हमें एक वोल्टेज ड्रॉप मिल रहा है। तो यहाँ पे भी मतलब केबल फॉल्टी नहीं है, मतलब कुछ ना कुछ हमें वोल्टेज ड्रॉप मिल रहा है, ठीक है। याद रखिएगा पॉजिटिव टू अर्थ और नेगेटिव टू अर्थ पे मैंने एक और ऑलरेडी वीडियो बना रखा है कि कैसे हम सिस्टम की फॉल्ट वैल्यू को पता करते हैं कि हमारी केबल कहाँ से कट गई है और उसमें फॉल्ट आ रहा है, तो उसका एक सेपरेट मैंने वीडियो बनाया है, तो ऊपर आई बटन पे क्लिक करके आप वो भी वीडियो देख सकते हो। फाइनल चीज़ गाइज रह गई ये बताने के लिए कि short circuit current कैसे होता है। देखिए short circuit current आप एक मॉड्यूल में टेस्ट करना, series of twenty fifteen module पे टेस्ट मत करना क्योंकि बहुत उसमें ख़तरा हो सकता है। शॉर्ट सर्किट टेस्टिंग हमें करनी कैसे है, मतलब मॉड्यूल का अगर रेटेड short circuit current आपको पीछे स्टिकर से पता लग जाता है, तो कभी कभी क्या होता है कि मॉड्यूल में हमारे ग्लास ब्रेक हुआ हो या मतलब पर्टिकुलर साइड ऑफ मॉड्यूल में हॉटस्पॉट हो गए हो, तो उसका आउटपुट चेक करने के लिए हम मॉड्यूल के पॉजिटिव और नेगेटिव जंक्शन को हम क्या करते हैं, दोनों में आपस में क्लोज़ कर देते हैं, तो ये क्लोज सर्किट बन जाता है और short circuit current उसमें फ्लो होने लगता है। शॉर्ट सर्किट का मतलब भी यही है कि हमने सर्किट को सबसे शॉर्टेस्ट पाथ दे दिया। तो अगर किसी भी सोलर पैनल के पॉजिटिव नेगेटिव को आप आपस में लॉक कर दोगे तो वो शॉर्ट सर्किट हो जाएगा। तो उस टाइम भी आप उस करंट को मेजर कर सकते हो, बशर्ते आपका सोलर मॉड्यूल धूप को फेस कर रहा होना चाहिए। लेकिन मैं फिर से आपको बता रहा हूँ कि ट्वेंटी टू सिक्सटीन मॉड्यूल से अगर ज़्यादा है तो उसको आप शॉर्ट सर्किट करके मत चेक करिएगा, क्योंकि हो सकता है आपके जंक्शन में स्पार्किंग हो सकती है, वो मेल्ट हो सकता है, क्योंकि अचानक में बहुत हैवी करंट उसमें फ्लो करने लगेगा। तो I hope ये जो वीडियो मैंने आपको बताया, तो बहुत सारे लोग कंफ्यूज रहते हैं कि सर open circuit voltage कैसे लेना है, पॉजिटिव टू अर्थ कैसे चेक करना है, नेगेटिव टू अर्थ कैसे चेक करना है, short circuit current क्या होती है, ऑपरेटिंग करंट क्या है, operating voltage क्या है। तो वो मैंने सब कुछ आपको डेमोन्स्ट्रेट करके दिखा दिया है। जस्ट इन केस अगर आपको और भी कुछ कन्फ्यूजन है या जो मैंने आपको कन्वेंशनल करंट का आपको प्रॉपर्टी बताया, अगर कुछ लोग उससे डिफ़र करते हैं मेरे इस कॉन्सेप्ट पे, तो आप वो इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में जाके मेरी इन्फॉर्मेशन प्लस जो व्यूअर्स इस वीडियो को देख रहे हैं उनके इन्फॉर्मेशन को अपडेट कर सकते हैं। Of course I will revert you back with a suitable answer. तो अगर आपको सोलर से रिलेटेड और भी गाइज वीडियोस देखने हैं, so just subscribe my channel Sustainable Every Day guys, and I will catch you guys in my next vlog.